हेलो स्टूडेंट, मैं सौरभ कोहली आपका हार्दिक स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल में। प्यारे बच्चों, आज हम चर्चा करेंगे DOE से जो अभ्यास प्रश्न पत्र आया है, यानी कि सैंपल पेपर कक्षा 9 के लिए हिंदी विषय का, उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। लेकिन इससे पहले जो कोई भी स्टूडेंट हमारे इस चैनल से नया जुड़ा हो वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल वाले बटन को ज़रूर प्रेस कर ले ताकि सारी नोटिफिकेशन उस तक ज़रूर मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं हम आज की इस कड़ी को। देखिए, जो समय दिया गया है वो है 2 घंटे और 40 अंक का पेपर आएगा। और सामान्य निर्देश की बात करें तो इस प्रश्न पत्र में 2 खंड हैं, क और ख, यानी कि ए बी। इस सभी प्रश्न अनिवार्य हैं। यथासंभव सभी प्रश्नों के उत्तर क्रमानुसार ही लिखिए, यानी कि सीक्वेंस वाइज ही लिखिए। लेखन कार्य में स्वच्छता का विशेष ध्यान रखिए। खंड क में कुल 3 प्रश्न हैं। दिए गए निर्देशों का पालन करते हुए उनके प्रश्न पत्रों पर उत्तर भी दीजिए। खंड क में कुल 4 प्रश्न हैं। सभी प्रश्नों के साथ विकल्प भी दिए गए हैं। निर्देशानुसार विकल्प का ध्यान रखते हुए चारों प्रश्नों के उत्तर दीजिए। 20 अंक के हैं। खंड क में पाठ्य पुस्तक से दिए गए यानी कि टेक्सचुअल क्वेश्चंस हैं खंड क में, और इस तरह से डिवाइड किए गए 2 × 4 यानी कि 4 क्वेश्चन 8 नंबर के। पहले देखिए क, सांवले सपनों की याद नामक पाठ में घटित कौन सी घटना ने सालिम अली के जीवन को बदल दिया और उन्हें पक्षी प्रेमी बना दिया, ये देखना है हमें। और एक चीज़ और बच्चों ध्यान कर लें, पहले हम सारे क्वेश्चंस की चर्चा करेंगे, फिर उसके बाद सभी आंसर्स की चर्चा करेंगे। सांवले सपनों की याद में नामक पाठ में सालिम अली ने पूर्व प्रधानमंत्री के सामने किन घटनाओं का चित्र खींचा होगा जिससे कि उनकी आंखें नम हो गई थी? आंखें नम होने से आप क्या समझते हैं? आंखें नम होने से यानी कि आंसू आना बच्चों। आगे देखें ग, प्रेमचंद के फटे जूते नामक पाठ में टीले शब्द का प्रयोग लेखक ने किस घटना या संदर्भ को स्पष्ट करने के लिए किया होगा? आपकी अपनी समझ से टीले शब्द का क्या अर्थ होगा? घ देखिए, प्रेमचंद के फटे जूते नामक पाठ एक व्यंग्य लेख है। इस पाठ को पढ़कर अपने मन में क्या विचार आया, इस पाठ को पढ़कर आपको लेखक की कौन सी बातें आकर्षित करती हैं वो बताइए। प्रश्न 2 जो कि 25 से 30 शब्दों में लिखना है, 2 × 3 यानी कि 3 क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं आपको।
कैदी और कोकिला नामक कविता में कवि ने हथकड़ियों को गहना क्यों कहा है? हाथ में पहने जाने वाले अन्य गहने के बारे में आप क्या जानते हैं? कैदी और कोकिला नामक कविता में कोयल की कूक के बारे में कवि की क्या प्रतिक्रिया थी? कोयल के बोलने को कोयल की कूक कहा जाता है। इसी तरह कौवे के बोलने को क्या कहा जाता है? क्वैं, कहूँ कहूँ। बच्चे काम पर जा रहे हैं, बच्चे काम पर जा रहे हैं। कविता में कवि बच्चों के काम पर जाने को धरती के एक बड़े हादसे के समान क्यों बताता है? आपने अपने शहर में बच्चों को कब कब और कहाँ कहाँ काम करते हुए देखा, यह देखकर आपके मन में क्या विचार आता है, ये बताना है। तीसरा है, निम्नलिखित प्रश्नों में से किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर लगभग 60 शब्दों में लिखिए। 3 × 2 यानी कि 2 अटेम्प्ट करने हैं 3 में से। मेरे संग की औरतें, क है मेरे संग की औरतें पाठ में लेखिका के नानी की आज़ादी के आंदोलन में किस तरह की भागीदारी रही और अपने दैनिक व्यवहार के संदर्भ में अपनी नानी अथवा दादी से मिली किसी एक सीख के बारे में लिखिए। रीढ़ की हड्डी नामक पाठ के आधार पर समाज में महिलाओं को उचित गरिमा दिलाने हेतु आप कौन कौन से प्रयास कर सकते हैं? पाठ में इस विषय में क्या प्रयास किया गया है? माटी वाली पाठ के आधार पर बताइए कि भूख मिटी की भोजन मिटा, भूख मिटी की भोजन मिटा से आपका क्या अभिप्राय है? खंड ख की बात करें, रचनात्मक लेखन 20 अंक की बात करें। 4 चौथा प्रश्न, अनुच्छेद में से किसी एक विषय पर संकेत बिंदुओं के आधार पर लगभग 150 शब्दों में लिखना है। 5 अंक का ये। ऑनलाइन पठन पाठन के लाभ, ऑनलाइन शिक्षा के लाभ, संकेत बिंदु क्या क्या इसमें भूमिका बनानी है, ऑनलाइन पठन पाठन के तरीके बताने हैं, ऑनलाइन पठन पाठन में छात्रों ने अभिभावकों का योगदान, सीमाएं क्या क्या होती हैं ऑनलाइन पठन पाठन की, उपयोगिता एवं उपसंहार यानी कि कंक्लूजन की बात करनी है। ख है कि पानी बचाओ जीवन बचाओ, संकेत बिंदु भूमिका बनाकर आपको पानी की उपलब्धता बतानी है, पानी का हमारे जीवन में महत्व बताना है और पानी की उपयोगिता और उपसंहार यानी कि कंक्लूजन बताना है। ग में देखिए, देश के प्रति हमारी जिम्मेदारी ही हमारी देशभक्ति है। संकेत बिंदु में देखें तो भूमिका बताते हुए देश के प्रति हमारी जिम्मेदारी क्या क्या है, इन जिम्मेदारियों का निर्वाह यानी कि इस तरह को कैसे निभा रहे हैं हम, यदि हम जिम्मेदारियां नहीं निभाएंगे तो क्या होगा, समाज को हम किस तरह से संतुलित रख सकते हैं, और उपसंहार यानी कि कंक्लूजन। पांचवा क्वेश्चन है, आपकी गली में नालियों की उचित सफाई और रखरखाव ना होने के कारण बीमारियां फैल रही हैं, इससे बचाव के लिए नगर निगम अधिकारी को लगभग 120 शब्द में पत्र लिखिए। अथवा की बात करें तो गणतंत्र दिवस के अवसर पर आपके देश में मनाए जाने वाले समारोह के बारे में बताते हुए अपने मित्र को 120 शब्द में पत्र लिखिए।
छठा प्रश्न है, कोविड-19 की वैक्सीन की उपलब्धता के बारे में संबंधित अधिकारी से बातचीत करते हुए लगभग 50 शब्द में एक आकर्षक संवाद तैयार कीजिए। अथवा आपको भेजे जाने वाले कार्यपत्रक के सवालों के हल के विषय में अपने सहपाठी के लिए किए गए बातचीत पर लगभग 50 शब्दों में एक आकर्षक संवाद तैयार कीजिए। आपकी गली में सब्जी विक्रेता के साथ आपके माता या पिता के साथ होने वाली बातचीत पर लगभग 50 शब्दों में एक आकर्षक संवाद तैयार कीजिए। आकर्षक संवाद यानी कि आपस में बातचीत संवाद करते हुए तैयार करना है। ढाई ढाई अंक के हैं दोनों। अथवा आपके मित्र के साथ आपकी आने वाली परीक्षाओं के बारे में की गई बातचीत पर लगभग 50 शब्दों में एक आकर्षक संवाद तैयार करें। सातवां है, बचाव ही सर्वोत्तम सुरक्षा है, इस विषय पर लगभग 40 शब्द में एक लघु कथा, छोटी कथा, लघु मतलब छोटी कथा लिखिए। इसमें अथवा में दिया गया है, स्वस्थ रहना खान पान की आदतों पर भी निर्भर है, इस विषय पर लगभग 40 शब्दों में एक लघु कथा लिखिए। सहयोग की भावना विकास हेतु आवश्यक है, इस विषय पर 40 शब्दों में एक लघु कथा लिखिए। मित्र ही मित्र के काम आते हैं, इस विषय पर लगभग 40 शब्दों में एक लघु कथा लिखिए। तो काफ़ी सारे ऑप्शंस हैं आपके पास लिखने को। अब हम आंसर्स देखते हैं इसके। अब हम आंसर्स की बात करें इसके, तो आंसर्स देखें हम। देखिए, एक बार बचपन में सालिम अली की एयर गन से एक गौरैया घायल होकर गिर पड़ी थी। इस घटना ने क्या किया था, सालिम अली के जीवन की दिशा ही बदल दिया। वह गौरैया की देखभाल, सुरक्षा और खोजबीन से में जुट गया। उसके बाद उनकी रुचि पूरे पक्षी संसार की ओर मुड़ गई। वह पक्षी प्रेमी बन गए। आंसर एक का। ख का देखिए, सालिम अली ने पूर्व प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह के सामने रेगिस्तानी हवा के गर्म झोंके और उसके दुष्प्रभाव का उल्लेख किया। यदि इस हवा से केरल की साइलेंट वैली को ना बचाया गया तो उसके नष्ट होने का खतरा उत्पन्न हो जाएगा। प्रकृति के प्रति ऐसा प्रेम और चिंता देख उनकी आंखें नम होगी। टीला शब्द रुकावटें, बधाई या प्रतीक है। यह सामाजिक कुरीति, अन्याय तथा भेदभाव को दर्शाता है, क्योंकि यह मानव के सामाजिक विकास में बाधाएं उत्पन्न करती है। हमारे समझ में टीला मिट्टी का छोटा पहाड़ होता है। घ में देखें, लेखक ने व्यंग्यात्मक शैली में महान साहित्यकार प्रेमचंद की विशेषताओं का चित्र प्रस्तुत किया है। इसके साथ साथ लेखक ने स्वयं की दिखावे की प्रवृत्ति पर व्यंग करते हुए सामाजिक कुरीतियों पर प्रहार किया है। दूसरा प्रश्न का देखें हम, कवि के लिए लोहे की हथकड़ियाँ गहनों के समान है। कवि अंग्रेज सरकार द्वारा पहनाई गई उन बेड़ियों को बंधन नहीं समझता है, क्योंकि उन्होंने किसी गलत कार्य के लिए ये बेड़ियाँ नहीं पहनी है, उनके लिए ये गौरव की बात है, इसलिए कवि ने हथकड़ियों को गहना कहा है। ख में देखें, कोयल की कूक सुनकर कवि को ऐसा लगता है कि जैसे कोयल उसके सामने कोई महत्वपूर्ण संदेश देकर आई हो अथवा उसकी कोई विवशता हो, इसलिए कोयल ने सुबह होने का भी इंतजार नहीं किया, अन्यथा वह असमय इस प्रकार ना कूकती। तो उसे लगा कोई संदेश देने आई है, इसलिए बेसमय ही आ गई है। आगे देखें कि बच्चे किसी भी देश समाज के भविष्य का आईना और उसकी प्रगति का एक अहम हिस्सा होते हैं। यदि समाज के इस महत्वपूर्ण अंग का उचित देखभाल और अवसर प्रदान नहीं किया जाएगा तो समाज प्रगति कैसे करेगा। सभी बच्चे एक समान होते हैं, उन्हें उनके बचपन से वंचित रखना अपने आप में घोर अपराध तथा अमानवीय कर्म है। इसलिए बच्चों का काम पर जाना धरती के एक बड़े हादसे के समान है। घ में देखिए अगला प्रश्न, मैंने अपने शहर में बच्चों को चाय की दुकानों, होटलों, ढाबों में बर्तन साफ करते हुए, रास्ते पर लगे हुए ठेलों पर, घरों में काम करते हुए, घरेलू नौकरों के रूप में, छोटे निजी कार्यालयों में, अनेक स्थानों पर मौसम और रातों में देर तक काम करते हुए देखा है। मेरी अपनी समझ में बच्चों का मुख्य काम पढ़ाई लिखाई का होना चाहिए। यदि बच्चे पढ़े लिखेंगे तो निश्चित तौर पर देश का समाज साथ साथ उनके साथ खुद भी परिवार की उन्नति होगी। ये सत्य बात है बच्चों। थर्ड प्रश्न का उत्तर देखें। लेखिका की जो नानी थी, नानी की वैसे तो प्रत्यक्ष रूप से आज़ादी के आंदोलन में किसी प्रकार की भागीदारी नहीं रही, पर उन्होंने स्वतंत्रता की भावना को मन ही मन पनपने दिया। उन्होंने कभी पति के अंग्रेजी शौक को स्वीकार नहीं किया। उनके पति अंग्रेजों के भक्त थे, फिर भी नानी ने कभी अंग्रेजों का जीवन शैली को अपनाया नहीं। नानी ने अपनी बेटी की शादी क्रांतिकारी से करने की इच्छा व्यक्त की, जिससे उनके देश प्रेम की भावना का पता चलता है। उनका सबसे बड़ा योगदान यह है कि इस विवाह की घटना से एक उदाहरण प्रस्तुत किया और देश के क्रांतिकारियों को भी बड़ी प्रेरणा प्रदान की कि अन्य लोगों भी इस प्रकार से उनके साथ हैं। इस तरह अप्रत्यक्ष रूप से लेखिका की नानी की स्वतंत्रता आंदोलन में भागीदारी रही। आगे देखें, समाज में महिलाओं को उचित गरिमा दिलाने हेतु हम क्या प्रयास कर सकते हैं। स्त्री शिक्षा को बढ़ावा दे सकते हैं। अपने समय की महान एवं विदुषी स्त्रियों का उदाहरण समाज में प्रस्तुत करना चाहिए ताकि अन्य लोग भी प्रेरणा ले सकें। उसके मान सम्मान का ध्यान रखना चाहिए तथा समय समय पर उन्हें पुरस्कृत करना चाहिए।
मीडिया आदि के द्वारा उनके अस्तित्व की गरिमा का ध्यान रखा जाए। अश्लील चित्र, गीत, संगीत आदि पर प्रतिबंध लगने चाहिए। लड़के और लड़कियों को समान अधिकार मिलने चाहिए। हमें महिलाओं की हीन दृष्टि से नहीं देखना चाहिए। महिलाओं को उचित सम्मान देना चाहिए। महिलाओं को उनकी इच्छा के अनुसार हर क्षेत्र में आगे बढ़ने का प्रोत्साहन देना चाहिए। अगला है प्रश्न, भूख क्या है? भूख और भोजन को आपस में गहरा संबंध है। स्वाद भोजन में नहीं बल्कि मनुष्य को लगने वाली भूख में होता है। भूख लगने पर रूखा सूखा भोजन भी स्वादिष्ट लगता है। भूख ना होने पर स्वादिष्ट भोजन भी बेस्वाद लगता है। खंडका में देखें रचनात्मक, तो बच्चों इस प्रकार से आपको पहले भूमिका बनानी है, तो भूमिका में 1 नंबर मिलेगा और विषय वस्तु पे 3 जो मैटर है, भूमिका पे जो आपको 1 अंक है, जो अंदर का मैटर है उस पर 3 अंक है, और जो भाषा शैली होगी इनकी सबकी उस पर 1 अंक है। इसी प्रकार सेम यूं ही दिया हुआ है आगे भी, विषय वस्तु, भाषा, आरंभ, विषय वस्तु, रचनात्मक, प्रस्तुति। तो इस प्रकार बच्चों हमारा ये पूरा जो हमने इकाई की चर्चा करी वो कंप्लीट होती है। आगे भी इस चैनल के साथ जुड़े रहिए, इसे लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।